क्या आप आंध्र प्रदेश से हैं? क्या आप असम से हैं? क्या आप बिहार से हैं? क्या आप महाराष्ट्र से हैं? क्या आप पंजाब से हैं? क्या आप बीएससी कोर्स कर रहे हैं? क्या आप बीकॉम कर रहे हैं? क्या आप बीएससी कर रहे हैं? क्या आप मास्टर डिग्री कर रहे हैं? क्या आप बैचलर डिग्री कर रहे हैं? क्या आप सर्टिफिकेट कोर्स कर रहे हैं? चाहे कोई भी कोर्स हो दोस्तों, या किसी भी प्रकार का कोई भी स्टेट हो, अगर आप कोई भी कोर्स को कर रहे हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं, तो क्या आपको प्रमोट कर दिया जाएगा या नहीं किया जाएगा? आज के इस वीडियो में हम इसी को लेकर आप सभी के पास चर्चा करने वाले हैं। IGNOU exam promote, IGNOU किस राज्य के विद्यार्थियों को प्रमोट करेगा और किस राज्य के विद्यार्थियों को प्रमोट नहीं करेगा, इसके साथ ही कौन से इसके साथ ही कौन से प्रोग्राम वाले को प्रमोट करेगा और कौन से कोर्स को प्रमोट नहीं करेगा। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे क्योंकि काफ़ी जो है स्टूडेंट लगातार कमेंट करके वे अपने स्टेट बता रहे थे कि इस स्टेट में हम हैं, इस स्टेट में है हमारा यह प्रोग्राम है, तो हमें क्या प्रमोट हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे। आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल जानेंगे, कंप्लीट जानेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। वीडियो काफ़ी मज़ेदार और काफ़ी इंटरेस्टेड होने वाले। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर बता दें, अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, चाहे कोई भी स्टेट हो, किसी भी प्रकार का कोई भी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहला बात यहाँ पर जो यह उठ के आएंगे कि क्या हमको जो है प्रमोट कर दिया जाएगा या नहीं किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें, अगर आप इन सभी में से भारत के किसी भी राज्य में अगर आप आते हैं, किसी भी स्टेट में आते हैं, आंध्र प्रदेश में हो, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, झारखंड, किसी भी स्टेट से अगर बिलोंग करते हैं, इसके साथ साथ कोई भी कोर्स कोड को कर रहे हैं, चाहे मास्टर डिग्री कर रहे हैं, पीजी डिप्लोमा कर रहे हैं, चाहे बीएससी कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, बैचलर डिग्री में कुछ भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर बता दें सभी के सभी स्टेट को और सभी के सभी कोर्स को प्रमोट कर दिया जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो है सिर्फ सिर्फ बीएससी वाले को ही प्रमोट किया जाएगा या सिर्फ बीएससी वाले को ही प्रमोट किया जाएगा या सिर्फ मास्टर डिग्री वाले को ही प्रमोट किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ तक कि यह भी बात सामने आ रही है कि जो भी कैंडिडेट फाइनल सेमेस्टर में बिलोंग करते हैं, उन्हें भी प्रमोट कर दिया जाएगा। इस बार इस बार कोरोना वायरस से संक्रमित जो है लोगों की संख्या लगातार जो है वृद्धि हो रही है और डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि आने वाले एक सप्ताह में ये जो एक करोड़ से भी ज़्यादा लोग यहाँ पर ग्रसित हो जाएंगे पूरे दुनिया में। वैसे में घर से बाहर निकल पाना बहुत ज़्यादा खतरे से कम नहीं है। वैसे में सभी स्टूडेंटों का परीक्षा रद्द कराने का विचार किया है एमएचआरडी की तरफ से, यानी ugc के एक नए गाइडलाइन में आप सभी का परीक्षा रद्द को लेकर बहुत ही जल्दी एक नोटिस आने वाले हैं। उस नोटिस के आने के बाद आप सभी बिल्कुल भी कंफर्म हो जाएंगे कि आप सभी का परीक्षा जो है रद्द हो चुके हैं, इसीलिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। भारत में अभी चार लाख तिहत्तर हज़ार के आसपास अभी कोरोना पेशेंट मौजूद है, जिसमें से चौदह हज़ार नौ सौ सात लोगों की मृत्यु हो चुकी है। पूरी दुनिया में चौथे स्थान ले चुके हैं भारत। तो वैसे में परीक्षा ले पाना इस साल बहुत ही बहुत ही मुश्किल है। इसीलिए अगर आप किसी भी किसी भी कोई भी प्रोग्राम अगर आप लेते हैं, कोई भी किसी भी प्रकार का कोई भी प्रोग्राम लेते हैं, चाहे सर्टिफिकेट कोर्स हो, चाहे आप बैचलर डिग्री हो, मास्टर डिग्री हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, बीएससी हो, चाहे पंजाब से बिलोंग करते हो, चाहे महाराष्ट्र से, चाहे बिहार से, चाहे असम से, चाहे आंध्र प्रदेश, तो सभी विद्यार्थियों को जो है यहाँ पर IGNOU के तरफ से प्रमोट कर दिया जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा विद्यार्थियों को हेल्पफुल हुए होंगे, वे जो बार-बार अपने आप को कंफ्यूज कर रहे थे कि क्या हमारे स्टेट में प्रमोट किए जाएंगे, क्या हमें इस कोर्स में प्रमोट किए जाएंगे, तो इन सारे बातों को लेकर उनमें कहूँ काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गए थे। अब आप हमें नीचे कमेंट लिखकर बताइए, क्या अभी भी आपको किसी भी प्रकार का कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट लिखकर ज़रूर बता सकते हैं, हम आपको किसी भी वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा देंगे। जब IGNOU किसी एक कोर्स को कम में प्रमोट करेगा तो सभी को प्रमोट करेगा, अदरवाइज नहीं प्रमोट करेगा तो किसी को भी प्रमोट नहीं करेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ हम आपको बता दें कि IGNOU के तरफ से 90% जो है दोस्तों 90% पॉजिटिव न्यूज़ आ रहे हैं कि जो है सभी विद्यार्थियों को, जितने भी विद्यार्थी हो सभी को जो है प्रमोट कर दिया जाएगा। 90% जो है चांसेस है कि सभी को प्रमोट करने के लिए रिक्वेस्ट जो है आ चुके हैं और वैसे में सभी विद्यार्थी काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। आपको यह वीडियो देखकर कैसे लगे, आपका जो सरकार जो डिसीजन लेने जा रही है, ugc जो डिसीजन लेने जा रही है कि सभी विद्यार्थियों को प्रमोट करने के लिए, क्या यह डिसीजन खराब है या अच्छा है, क्या है, आप पर इस पर क्या विचार करते हैं दोस्तों, अपने विचार हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। हम काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं आप सभी के लिए वो सारे इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए जो आपको कहीं पर भी देखने के लिए नहीं मिलते हैं, वही इन्फॉर्मेशन हमारे इस चैनल पर अपलोड होते हैं। इसीलिए अगर आपने अभी तक Student research को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से Student research को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें और जुड़ जाए आने वाला वो हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए, ताकि ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल पाए। आज का दोस्तों वीडियो यहीं तक रहा। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.